तो हे गाइस कैसा आप लोग मैं हूँ नुमरान पहले वाल आपका हारदिक स्वागत करते हैं हमाये चैनल में तो आई ही शुरू करते हैं आज का वीडियो को आज का वीडियो थोड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम लेक्षर बन लेने वाले किस का पाथ है का आपको बताया है था पाथ हैं रह एक ऊचैनल में चैप्टर को पहले समझेंगे कि हम cela प्रकार के बात्व है और में मिनश्री डिस्र्किशन में बतायतकं पहले किसमें इसब को लिखा हुत ये एक स्थ को आपने लिंग और आपको आपको कुअग आ पार है का Amanda was the आपको मिल जाएंगे कोटा कोचिंगी नोट साप कह सकते हो उनको और तीफरी जी मिलेगी क्वार्टिक वेशन के प्रिविएश के पेपर जो 2002 से लिकरके 2018 तक होंगे ठीक है फ्रेंड्स और 2019 वाले क्वेशन दे उसके स्राइड हम लोग तयार कर रहे हैं और आपको time to time थोड़े समय बाद आपको मिल जाएगी आइए फ्रेंड्स बिना देर कर रहें इस चैनल को subscribe कर लीजिए share कर दीजिए like कर दीजिए क्यों कि यह सर्फ 11-12 वालों के लिए oriented है और हम जेए की भर में बात कर रहे हैं तो आइए विडियों स्टार्ट करते हैं देखो Quad Equation को हमें पहले क्या करना है समझना है कि चैप्टर है क्या तो देखो Quad Equation जो है वो चार Topics में divided है ठीक है सबसे पहला Topic आता है आपका Basics Basics क्या होता है बताता हूँ जहें Nature of Roots हो गया ठीक है C 0 कर दिया A 0 कर दिया तो उसे लेटेखर तरम आती है ठीक है उसे लेटेर रूट्स के बार में हम बात करते हैं Next हता Common Roots common Roots अपको पता है दो प्रकार की होते हैं एक होता है जिसमें कि तीनों की तीनों big root common होते है का ऐसा question देता है मतलब उसके जो terms है वो बिल्कुल perfect है और वो बनी मनाई है वही आती है exam में ठीक है डीट तो obviously change होगा बड़ जो concept है वो बिल्कुल same exact है जैसे कि suppose जो दो number की बिचमस का एक route है और एक route के आगे है तो उससे लिटर आप बताओ उसकी necessary and required conditions क्या होंगी ठीक है friends तो चार्ट topics में divided required equation सबसे पहले हम बात करेंगे कि 15 साल में क्या हुआ है 15 साल में average कैसे निकला है ठीक है तो 15 साल के हम बात करें तो total 31 questions आ चुके 15 साल के अंदर-अंदर 31 questions एक chapter में से मतलब on an average 2 questions एक साल में आ रहे हैं बिल्कुल सही है एक साल में 2 questions आराम से बनते हैं इसमें अराम से आतने ठीक है तो एक plus point है दूसरी जिसमें आपको खुद personally बता दू कि quality question बहुत easy chapter 8 कुछ toughness के साथ खेलना है और बहुत आसान है कब तक आसान है जब तक आपको कुछ भरी चीज़ नहीं दे ठीक है नॉर्मल नॉर्मल चल रहा है सब आसान है कोई रिक्का तालीबात नहीं है तो आप कर लोगे next हम लोग बात करने वालें कि average हमने बात कर लिए अब हम बात करेंगे basics particular cases common routes and location routes कि उसमें कितना कित question देखे गए जब हम लोग ने पूरे statistics निकाले तो उसमें हमने क्या पाया कि जो आपके basics है उसमें सबसे ज्यादा question गुशन पूचे गए 15 साल के अंदर फिर हमने क्या देखा particular cases particular cases जो में आपको यह बता तो उसमें सिर्फ team question पूचे गए है और आपके common routes के अंदर 4 question पू तो इस प्रकार आपका देख सकता आपका priorities अब देखो हम बात करेंगे आगे 2019 के बार में 2019 के आपने अलग क्यों क्या लोग सोच होंगे इसलिए सोच होंगे क्योंकि 2019 जो था वो online paper था 16 set आया थे तो ज़रूरी इसका अलगी करना तो मैं शुजाता है ना वहनना question कितने हो 16 times हो गए सारे तो अगर हम बात करना इसमें तो basics में से 6 question आया ठीक है particular case में आपके 4 question आया location route में 5 question आया common route में एक भी question नहीं आया ठीक है तो हमें इस प्रकार से priorities set करने है अब हम लोग आखर में results की बात करते हैं देखी results भी डो प्रकार से निकाला है मैंने एक तो निकाला concept wise एक निकाला weightage wise ठीक है अगर आप लोग की सोचते हैं अगर वेटेज वाए देख लो sir क्योंकि क्या हमें पता लगे कहां से ज्यादा question आ रहा हमाले तो important वह यह घाने का concept इतना नहीं है तो अगर आपको ऐसा है तो फिर basic सबसे ज्यादा पूछा जाता है फिर location roots को फिर common roots को फिर particular cases को ठीक है अब दोको basics में सिर्फ basics नहीं है basics में आपका mislinious भी है basics में बहुत सारे concepts है तो total मिला कि मैंने basic लिग दिया उसका इसलिए 19 questions हो रहे है इसमें अभी 3-4 subdivide हो जाएंगे बड इतना हमें घुसना नहीं हमें करने से मतलब है ठीक है तो अब अगला हम लिखें तो सबसे पले मैंने लिखा है location of roots ऐसा क्यूंकि आप यह उसमें तो 5 questions आरे फिर भी आप इसलिल लिखा है क्यूंकि अकर आप construct wise देखो कि सबसे आकर में पढ़ाया जाता है और थोड़ा अच्छा topic है मतला अगर मन लगा के पढ़ो तो आराम से पढ़ाय में भी हो तो ऐसे questions भी आते है तो particular cases भी थोड़ा important basics को मैंने 3rd priority पर इसलिए रखा है क्यों बहुत सबस्दों चीज़े है basic स्रिफ basics है अगर हमको excel करना हो कि हमने अभी तक नहीं पढ़ा हमारा exam है तो मैं कहता हूं कि तुम्हें कितने दिन तीन दिन लगेंगे तीन दिन पूरे नहीं कहा रहा हूं तीन दिन दो-दो गंटे तीन दिन पढ़ लो या 6 गंटे पढ़ लोगे न तो quad equation पूरा आ जाएगा अराम से जो एक अच्छा बच्चा होता ना जिस लेवल पर आप अहां तक पहुंच जाओगे इतना easy chapter है तो इतलो मैं क्यों कह रहा होगा तो फिर आपको टाइम नहीं करना मुझे बिल्कुल basics पर काम करना है ज्यादा लोड नहीं लेना तो फिर एक ही काम करोगे आप क्यार quad equation के अ को cross multiplication एक बर आ गया ना तो फिर common roots ही नहीं तो अगर सबसे पहले करना तो क्या करोगे basics फिर क्या करोगे common roots फिर क्या करोगे particular cases फिर क्या करोगे LOR एलो आठ छोड़ भी दो कि तो कोई रिक्कत नहीं क्यूशन जादा आते तो हैं सही एक question तो आएगा ही सही बट एक दो दूसरा आपको basics में सहोगा तो एक चीज मैं बता दूँ कोई confirm नहीं यह सारी चीज़े जो मैं आपको बताईए सारा statistics यह बिल्कुल confirm है इसका कोई load म मही में तो कुछ नहीं कह सकते हैं ठीक है तो जो आएगा वह आपको देखना पड़ेगा तो मैं तिसकी guarantee नहीं ले रहा हूं कुछ भी आ सकता है बट एज मैं बतादे क्यार आप इन इन टॉपिक्स को कर सकते हो ठीक है और लगबग के estimation गलत नहीं होगा ठीक है तो हो गया आप लोग को पता है मैं अधिक प्लसमेंट हो सकता है कि यार मतलब देखो मैं दो बाते करता हूं आप से एक तो वह चीज है कि आप लोग अगर पड़ाई करोगे तो बहुत अच्छा golden time है फोड क्या होगे अराम सो जाएगा लेकिन अगर पड़ाई नहीं करोगे तो competition से चेल हो बंदा पढ़ रहा है क्यों पंटठेगा पड़ पाचास दिन अक्स्रा कॉं नहीं पढ़ेगा परेंट ऐसके आउख खाहू जाप बताए है and take care of yourself daily एक lecture आपको मिलेगा तो धंक से पड़ो यार और मुझे comment section प्लीज बताया गरो वीडियो कैसा था जो doubt से वो भी पूछा करो WhatsApp ग्रूप है हमारा अगर आपको चाहिए में link नीचे डाल दूँग आप join हो सकते हो thank you guys good bye